हेलो गाइस आप सभी के स्वागत हैं तो आज का जो मारा वीडियो है इस हॉम्मिंग प्रोग्लम को लेके तो आपके पास भी ऐसा हॉमिंग प्रोग्लम हो रहा है और वीडियो इस वीडियो में बने रहा है और वीडियो को स्किप मत किजिएका वीडियो पूरी देखियेगा तभी आपको समझ माएगी क्या प्रोग्लम होने से क्या होती है तो मैं इसमें जो मैं प्रोग्लम बताने जा रहा हूँ यहां पर तीन I.C. लगभग जो प्रोग्लम आती है इस चीज का तो लगभग प्रोग्लम आती है I.C. के कारण से तो चलिए मैं एक IC जो प्रोग्लम थी मरा इसमें एक IC को मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ कि जो प्रोग्लम है इसके कारण आती है तो चलिए देख लेते हैं तो चलिए इस IC को मैंने रिमूब कर रहा हूँ disorder के wire के मदद से तो यह disorder wire आपको market में available मिल जाएगा या disorder pump के मदद से भी आप इसको remove कर सकते तो उसका मैं दिखाया नहीं हूँ और मैं disorder wire ही ज़्यादा उपयोग होता है और सबसे असान खोलने में disorder wire से ही होता है तो आप disorder wire की मदद से आप IC के remove कर सकते तो देखिए हमारा यह IC है पूरी तरीके से जल गया जिसके कारण homing problem आ रही है तो चलिए इसको भी मैं check करता हूँ फिर से और इसके बाद भी हमारा यह homing problem सही नहीं हुआ फिर से मैं check कर रहा हूँ दूसरे IC का तो इससे भी homing problem आ रही है किसी कारण बस IC खराप नहीं होने के बाद भी तिकता नहीं है बट अंदर से खराप हो जाता है तो चलिए मैं इस IC को भी remove कर दूँगा और remove करने के बाद मैं फिर से check करूँगा base का क्या उसमें भी वह हरकत है तो चेक करूँगा अगर सही हो जाता तो मैं इस तोनों में new IC लगा के सही हो जाएगा अगर इससे हो करने के बाद भी सही नहीं होता है तो आपका जो इससे power supply में आपका दो capacitor लगे होगी तो उस दोनों capacitor अगर बिसपोर्ट कर या जिसके कारण से भी आपका इस तरह का हॉमिंग प्रोग्लम आ सकता है और किसी कारण बस उस capacitor में अंदर से खराप होने के कारण ही ऐसा प्रोग्लम हो सकता तो बहुत ही कम होती है उसा तो कि मैं भी चिट कर रहा हूँ कि हमारा हो चुका है सही और लगबा कही प्रोग्लम आते हैं इसमें तो चलिए सारे क्लिप को लगा के इसको सेट करते हैं लगिन कभी कारण होते हैं कि उस capacitor के कारण भी प्रोग्लम आते हैं तो इसा प्रोग्ल नहीं है तो पुरी तरीके से में दिखा नहीं सकता अभी जो प्रोग्लम थी इसको सॉल्व कर दिया हूं आप वीडियो में कोमेंट कर सकते हैं बाट कुछ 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 कॉमेंट यह होता है कि आप बूलेंगे एक चीज़ दिखाया और दुसरी प्रोग्लम महारी बन रही है आप रिपेरिंग में यह होता है कि आप एक प्रोग्लम से ही नहीं होता है कि बहुत सारे प्रोग्लम इसमें होते हैं तो जिसके कारण आप एक वीडियो को देखे निया आपकी दिमाग से ही बनती है वीडियो में तो एक ट्रिक बताऊंगो लेकिन इस चीज़ से बहुत सा फोग्म्होने की कारण एक टृक से आप आप सारे चीज को कर पाऊगा जब तक आप इसकी पूरी जनकारी नहीं रखोगी तो हमने एक जनकारी दीए इस जनकारी से यसा प्रोग्लम होगा तब ऐसी को चेंज करके आप अपना problem solve कर सकते और देखिये जो मैं अभी थीनर से साप कर रहा हूँ अगर PCB cleaning के वीडियो नहीं देखे हैं तो हमारा PCB cleaning के वीडियो देख सकते हैं मैं link description में दे दूंगा आप इसके पुरी डिटेल में बता दिया हूं इस वीडियो में और उससे अब देख सकते किस तरीके से देखें मैंने डिस पीसे भी क्लीक लिणिंग कर दिया हूं इसमें और इससे पता नहीं चालेगा मां कहा कहा कौन से आइसी चेंज क्या हूं थोड़ी सब्सक्राइब नह तो चलिए तब तक दिले बाइ हमारे चनल में जो नहीं हो हमारे चनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि जो भी लेटिस वीडियो सब सब्सक्राइब देखे पाए